क्या आप इस बार Delhi University एडमिशन लेने का सोच रहे हो? यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का north campus, south campus colleges, Shri Ram college of commerce, Saint Stephen's, Hindu, Hansraj, Ramjas Kirorimal, Miranda House, Lady Shri Ram, नाम सुना होगा, वर्ल्ड रिनाउंड कॉलेजेस हैं ये। क्या इनके अंदर आपको इस बार एडमिशन लेना है? तो ये वीडियो आपके लिए बनी है यार, इसको एंड तक देखना। मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं मिनिमम एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट क्या है। पहली बात तो आपको पता होना चाहिए, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली ने अपनी सेशन 2023 की वेबसाइट अपडेट कर दी है। इस वेबसाइट का लिंक लिख लो, admission dot U O D dot A C dot in. इस वेबसाइट को कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हो। इसने अपना एडमिशन ब्रोशर भी निकाल दिया है, उसके अंदर मिनिमम एलिजिबिलिटी हम पढ़ेंगे और इन्होंने नोटिस भी निकाल दिया है। आपको मैं बताता हूं, कोई मिनिमम एज लिमिट नहीं है। फॉर एग्जांपल Delhi University ये नहीं बोलती कि अगर आप 30 साल के हो तो आप Delhi University में एडमिशन नहीं ले सकते, या आप 18 साल के हो या सिर्फ 24 साल वालों तक ही ले सकते हैं। ऐसी कोई भी एज लिमिट नहीं है, बार नहीं है। आपने एक साल ड्रॉप किया, दो साल ड्रॉप किया, आप इस बार क्लास ट्वेल्व देने वाले हो, आपने पिछले साल क्लास ट्वेल्व दी थी, आप एलिजिबल हो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंदर। आपको एडमिशन कैसे मिलेगा? सिर्फ सिर्फ CUET के स्कोर्स पे मिलने वाला है। क्लास ट्वेल्व की इस बार कोई वेटेज नहीं है। तो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली की वेबसाइट एक बार आप जाके देखो, निहारो इसको, ए टू जेड डिटेल्स आपको इसमें मिलेंगी। मैं आपको जो एक्सप्लेन करने आया हूं वो ये करने आया हूं कि रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या है, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के फॉर्म्स कैसे भरना है। पहली बात तो मैं आपको बता दूं, सिर्फ CUET के फॉर्म भरना इनफ नहीं है। जो जो यूनिवर्सिटीज आप टारगेट करने वाले हो उन सबके काउंसलिंग फॉर्म्स आपको भरने पड़ेंगे। Delhi University के काउंसलिंग फॉर्म्स को बोलते हैं CSAS portal, common seat allocation system. But अभी CSAS portal की रजिस्ट्रेशन स्टार्ट नहीं हुई है, बट उसके बारे में नोटिफिकेशन हमारे पास आ गया है। जैसी स्टार्ट होगी सबसे पहले इस चैनल पे आपको मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब करो। इसको एक बार मैं पढ़ाता हूं आपको। रजिस्ट्रेशन एंड एडमिशन मतलब कौन कौन एलिजिबल है। सिर्फ इनकी एक एलिजिबिलिटी है, एक रिक्वायरमेंट है, क्या? The candidate must be a citizen of India. बस इनकी ये रिक्वायरमेंट और कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अच्छा, जितने भी रेगुलर कॉलेजेस हैं इसके अंदर भी बड़े सारे बाइफर्केशन है। जितने भी रेगुलर कॉलेजेस, अगर आप CUET के थ्रू जाते हो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंदर तो आप एक रेगुलर स्टूडेंट कहलाओगे। मतलब डेली आपको लाइव, डेली आपको जाना पड़ेगा, ऑफलाइन क्लासेस अटेंड करनी पड़ेगी, फिजिकल क्लासेस स्टार्ट हो गई है, ऑनलाइन क्लासेस नहीं होती यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंदर। सुबह नौ बजे से लेकर शाम को चार बजे तक क्लासेस चलती है। तो for admission to under graduate program candidates must register for CUET at cuet dot samarth dot ac dot in. आपको पता है CUET 2023 के फॉर्म्स आर ऑफिशियली आउट, इनके फॉर्म्स भरना आप स्टार्ट कर सकते हो। For seat allocation, CSAS, common seat allocation system of Delhi University will come into play. अब ये CSAS portal कब खुलेगा? अभी ओपन नहीं हुए हैं इनके रजिस्ट्रेशन फॉर्म। प्रोबेबली जब CUET के रिजल्ट्स आ जाएंगे ना, तब आपके पास CSAS portal खुलने वाला है। उसकी नोटिफिकेशन जैसी आएगी मैं सबसे पहले आपको यहां पे दे रहा हूं, ठीक है। इतनी बात क्लियर हुई। अच्छा, एक और चीज होती है स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग, ये डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम है। इसके अंदर एडमिशन लेने के लिए क्लास ट्वेल्व के मार्क्स मैटर करते हैं। NCWEB, ये non collegiate women education board है, इनकी सैटरडे संडे सिर्फ ओनली गर्ल्स की क्लासेस यहां पे लगती हैं। इसके अंदर भी आपका admission dot U O D dot A C dot in के अंदर एडमिशन होता है। इसके अंदर भी अगर आपको एडमिशन लेना है तो क्लास ट्वेल्व के मार्क्स ही मैटर आपके करने वाले हैं। अगर आप एक फॉरेन नेशनल हो तो आपको पता होना चाहिए, आपके लिए एक अलग वेबसाइट है, admission dot U O D dot A C dot in पे नहीं आना, आपको F S R dot D U dot A C dot in के ऊपर जाना है। वहां पे ये वेबसाइट उन स्टूडेंट्स के लिए जो फॉरेन नेशनल्स के अंदर लाई करते हैं, ठीक है। अच्छा, ये मैं बता देता हूं, CUET के फॉर्म भरने के बाद जब आप CUET दे आओगे, रिजल्ट आपका आ जाएगा, तो आपको सीएसएएस पोर्टल के अंदर भी रजिस्टर करना होगा। कब करना होगा अभी उसकी अपडेट आने वाली है। यहाँ पे साफ लिखा हुआ है, अभी कोई भी अपडेट नहीं आई है, इसको जैसी अपडेट आएगी सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूं। और पढ़ते हैं इसके नीचे क्या लिखा हुआ है। To minimize to minimize the number of rounds of allocation and to start the academic session on time, university may explore the possibility of admitting candidates over and above the sanction strength. मतलब कहने की बात है, एक कॉलेज और एक कोर्स के कॉम्बिनेशन के अंदर मान लो सिर्फ 200 200 सीट्स है, तो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली हो सकता है उस कॉलेज और कोर्स के कॉम्बिनेशन के अंदर साढ़े तीन सौ बच्चे ले ले। क्यों? वो नहीं चाहती कि सेकंड कट ऑफ आए, थर्ड कट ऑफ आए, तो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के पास ये राइट है कि उसके बाद जो सैंक्शन सीट्स हैं उससे ज्यादा वो ओवर एडमिशन कर सकती है। तो ये यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का पूरा का पूरा नॉर्म है, आप में आपका इसमें कोई रोल नहीं है, आपको बस समझना है कि यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली ये इंप्लीमेंट कर सकती है। दूसरा, details related to allocation and admission through CSAS। तो जो भी ये सीएसएएस पोर्टल है ना, इसकी नोटिफिकेशन अभी आने वाली है और बहुत जल्दी रिलीज करी जाएगी, सेपरेटली रिलीज करी जाएगी, अभी तक कोई अपडेट नहीं है। तो अपने फ्रेंड्स में वीडियो जरूर शेयर करो। मेरा रिकमेंडेशन रहेगा आपको, हर एक स्टूडेंट जो CUET दे रहा है उसको Delhi University टारगेट करना चाहिए। हर एक यूपीएससी एस्पिरेंट, अगर आप यूपीएससी करने का सोच रहे हो, एमबीए करने का सोच रहे हो, कॉर्पोरेट लाइफ में जाने का सोच रहे हो, खुद का स्टार्टअप करने का सोच रहे हो, Delhi University आपको एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी, बहुत ज्यादा एक्सपोजर प्रोवाइड करता है। यार ये वर्ल्ड रिनाउंड इसलिए है क्योंकि ऑल ओवर इंडिया से बच्चे आते हैं। 75,000 सीट्स है, 90 प्लस कॉलेजेस है, अप्रोक्सीमेटली आपके पास 16 प्लस डिपार्टमेंट्स है, कम से कम कम से कम आपके पास 10,000 से ज्यादा फैकल्टीज है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंदर। तो ये कंबाइंड पैकेज बनता है क्लास ट्वेल्व के बाद, बल्ले बल्ले होती है, लो इन्वेस्टमेंट होती है, कम फीस होती है इस यूनिवर्सिटी की और हाई रिटर्न आपको मिलता है, एक्सपोजर मिलेगा, अच्छी प्लेसमेंट मिलेगी, लाजवाब कैंपस प्लेसमेंट होती है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के नॉर्थ कैंपस साउथ कैंपस के कॉलेजेस के अंदर। टारगेट आपको टॉप नॉच कॉलेजेस करने चाहिए। मैं ये भी बता देता हूँ, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के सारे कॉलेजेस नंबर वन नहीं है, तो आपको अच्छा स्कोर लाने के लिए CUET की तैयारी अभी से स्टार्ट कर देनी चाहिए। आपको पता है क्लास ट्वेल्व का कोई रोल नहीं है, अगर आप रेगुलर स्टूडेंट हो, रेगुलर कॉलेजेस में जाने वाले, तो CUET के स्कोर मैटर करेंगे।